हेलो गाइस, 110 शब्द प्रति मिनट EDITORIAL DICTATION स्टार्ट होगी 5 सेकेंड बाद। स्टार्ट। कौशल विकास हुनर का वह आयाम है जो विकास के प्रशासन को परिभाषित करता है। स्टॉप। जब विकास का प्रशासन जमीन पर उतरता है तो सुशासन की पटकथा लिखी जाती है। स्टॉप। संदर्भ निहित परिप्रेक्ष्य यह भी है कि कौशल विकास के लिए एड़ी चोटी का जो जोर लगाया जा रहा है कॉमा वह नाकाफी है। स्टॉप। कोरोना प्रभाव के चलते इसकी मुश्किलें तुलनात्मक रूप से बढ़ी ही हैं। स्टॉप। महामारी ने कौशल विकास के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय सहयोग की ज़रूरत बढ़ा दी है। स्टॉप। भारत युवाओं का देश है। स्टॉप। ऐसे में कौशल विकास से युक्त देश को खड़ा करना हेतु बाजार की मांग के अनुरूप पेशेवर प्रशिक्षण और कौशल विकास कार्यक्रम चलाना होगा। स्टॉप। सुशासन की धारा में कौशल विकास की विचारधारा उतनी ही प्रासंगिक है जितना कि आसान जीवन के लिए सरकार का बेहतरीन सुविधा प्रदायक होना। स्टॉप। कौशल विकास को तुलनात्मक अधिक वृहद बनाने के साथ उसकी पहुंच भी आसान करनी होगी कॉमा उसे बाजार देना होगा कॉमा सर्जनात्मक विकास के रास्ते चौड़े करने होंगे कॉमा तभी कौशल युक्त नौजवान विकास की मुख्यधारा में अपनी भूमिका निभा पाएंगे। स्टॉप पैरा। कौशल विकास का अभिप्राय युवाओं को केवल हुनरमंद बनाना ही नहीं है कॉमा बल्कि उन्हें बाजार के अनुरूप तैयार करना भी है। स्टॉप। आंकड़े बताते हैं कि इस दिशा में बरसों से जारी कार्यक्रमों और अभियानों के बावजूद महज पाँच फीसद ही कौशल विकास कर्मी भारत में हैं। स्टॉप। जबकि दुनिया के अन्य देशों की तुलना में यह संख्या बहुत मामूली है। स्टॉप। चीन में यह आंकड़ा छियालीस फीसद कॉमा अमेरिका में बावन कॉमा जर्मनी में पचहत्तर कॉमा दक्षिण कोरिया में छियानवे और मैक्सिको जैसे देश में भी अड़तीस फीसद है। स्टॉप। देश की विशाल युवा आबादी को कौशल प्रशिक्षण देकर रोजगार मुहैया कराने के लिए साल 2015 में स्किल इंडिया मिशन शुरू किया गया था। स्टॉप। जमीनी स्तर पर कुशल मानव शक्ति के निर्माण पर कौशल विकास योजना एक बड़ी आधारशिला थी कॉमा जिसके तहत हर साल कम से कम 24 लाख युवाओं को कुशलता का प्रशिक्षण देने का लक्ष्य रखा गया था।
स्टॉप पर महज पच्चीस हज़ार कौशल विकास केंद्र से क्या यह लक्ष्य पाया जा सकता है प्रश्नवाचक वैसे देखा जाए तो छह साल पहले कौशल विकास केंद्रों की संख्या केवल पंद्रह हज़ार थी जो पहले भी कम थी और आज आबादी के लिहाज तथा कौशल विकास की रफ्तार को देखते हुए अभी भी कम ही है। स्टॉप पैरा सुशासन की परिपाटी भले ही बीसवीं सदी के अंतिम दशक में परिलक्षित हुई हो कॉमा लेकिन इसकी उपस्थिति सदियों पुरानी है। स्टॉप बार बार अच्छा शासन ही सुशासन है जो सभी आयामों में न केवल अपनी उपस्थिति चाहता है कॉमा बल्कि लोक कल्याण के साथ पारदर्शिता और संवेदनशीलता को संजोने का भी प्रयास करता है। स्टॉप शासन हो या प्रशासन कॉमा यदि उसमें खुलेपन का अभाव है तो सुशासन दूर की कौड़ी होती है। स्टॉप कौशल विकास को लेकर के चिंताएं दशकों पुरानी हैं। स्टॉप मगर हालिया परिप्रेक्ष्य में देखें तो प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना का उद्देश्य ऐसे लोगों को प्रशिक्षण देना था जो कम शिक्षित हैं या स्कूल छोड़कर घर में बैठे हैं। स्टॉप जाहिर है कॉमा इस योजना के अंतर्गत ऐसे लोगों के कौशल का विकास करके उन्हें योग्यता के अनुपात में काम पर लगाना था। स्टॉप इसके लिए कर्ज की सुविधा भी दी जाती है। स्टॉप ऐसा इसलिए ताकि अधिक से अधिक इसका लाभ उठा सकें। स्टॉप पैरा सुशासन और कौशल विकास एक सहगामी व्यवस्था है। स्टॉप एक के बेहतर होने से दूसरे का बेहतरीन होना सुनिश्चित है। स्टॉप गौरतलब है कि सुशासन विश्व बैंक द्वारा दी गई एक ऐसी आर्थिक परिभाषा है जो राज्य से बाजार की ओर चलने की एक संस्कृति लिए हुए है। स्टॉप आर्थिक न्याय सुशासन की खूबसूरत अवधारणा है जो उदारीकरण के बाद पोषित होती रही है। स्टॉप सारगर्भित पक्ष यह भी है कि कौशल विकास को लेकर सरकारें लंबे समय से काम करती आ रही हैं कॉमा पर इसका असल पक्ष उतना चमकदार नहीं दिखता है। स्टॉप असल में कौशल विकास के मामले में भारत में बड़े नीतिगत फैसले या तो हुए ही नहीं और यदि हुए भी तो विकास के स्तर पर पहुंच पूरी नहीं हुई। स्टॉप यदि ऐसा होता तो एक सौ छत्तीस करोड़ आबादी वाले देश में और पैंसठ फ़ीसद युवाओं के बीच केवल पच्चीस हज़ार कौशल विकास केंद्र न होते। स्टॉप आंकड़े यह दर्शाते हैं कि चीन में पाँच लाख कॉमा जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया में एक एक लाख से अधिक कौशल विकास संस्थाएँ हैं। स्टॉप दक्षिण कोरिया जैसे छोटे से देश में भी इतने ही केंद्र देखे जा सकते हैं। स्टॉप चीन में तीन हज़ार से अधिक कौशलों के बारे में प्रशिक्षण दिया जाता है। स्टॉप भारत में इसकी संख्या पचास से ज़्यादा नहीं दिखती। स्टॉप चीन अपने सकल घरेलू उत्पाद का लगभग दो दशमलव पाँच फ़ीसद व्यावसायिक शिक्षा पर खर्च करता है कॉमा जबकि भारत चीन की तुलना में तो काफ़ी कम और अपनी जीडीपी का मामूली धन ही खर्च करता है। स्टॉप यही कारण है कि कौशल विकास के मामले में हम पीछे हैं। स्टॉप वर्ष 2024 तक 500 खरब डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने के लिए भारत को 10 फ़ीसद से अधिक की विकास दर चाहिए। स्टॉप इसके लिए कौशल विकास को व्यापक और व्यावसायिक बनाना होगा। स्टॉप पैरा स्किल इंडिया कार्यक्रम सुशासन को एक अनुकूल जगह दे सकता है। स्टॉप बशर्ते कि यह अपने उद्देश्यों में खरा उतरे। स्टॉप इस कार्यक्रम का मकसद साल 2022 तक कम से कम 30 करोड़ लोगों को कौशल प्रदान करना है। स्टॉप मुहाने पर खड़ा 2022 और कौशल विकास अभियान की रफ्तार को देखते हुए यह लक्ष्य संदेह पैदा करता है। स्टॉप वर्ष 2014 में जब कौशल विकास उद्यमिता मंत्रालय बनाया गया था तब यह उम्मीद से भरा हुआ था कॉमा पर आज बोझ से दबा हुआ है। स्टॉप जाहिर है कॉमा कौशल विकास का अभियान कई चुनौतियों से जूझ रहा है जिसमें अपर्याप्त प्रशिक्षण कॉमा उद्यमी कौशल की कमी कॉमा उद्योगों की सीमित भूमिका तो बुनियादी कारण हैं ही कॉमा साथ ही इसके प्रति कम आकर्षण और नियोक्ताओं का रवैया भी अड़चनें पैदा करने वाला रहा है। स्टॉप इतना ही नहीं कौशल केंद्रों पर कुशलता या हुनर के स्थान पर काफ़ी हद तक प्रमाण पत्र बांटने पर ही जोर है। स्टॉप जबकि हकीकत यह है कि बाजार स्पर्धा से भरा है जहां सिक्का तब खनकता है जब काबिलियत फलक पर होती है। स्टॉप ऐसे में प्रमाण पत्र के भरोसे रोजगार की अपेक्षा करना न तो सही है और न ही संभव है।
स्टॉप भारत में आंकड़े यह भी बता चुके हैं कि हर चार में से तीन बीटेक की डिग्री धारक और हर दस में से नौ डिग्री धारक काम के लायक नहीं हैं। स्टॉप ऐसे में जिन्हें केवल कौशल विकास के नाम पर जिन्हें प्रमाण पत्र थमा दिए जाएं कॉमा उनके रोजगार का क्या हाल होगा। स्टॉप पैरा सवाल है कि सरकार को करना क्या चाहिए। स्टॉप शिक्षा एवं प्रशिक्षण खर्च में वृद्धि करना चाहिए। स्टॉप हालांकि पिछले बजट में इस मद में वृद्धि दिखाई देती है। स्टॉप प्रशिक्षण संस्थानों का भी मूल्यांकन समय समय पर होना चाहिए, साथ ही कौशल सर्वेक्षण भी होता रहे। स्टॉप कौशल विकास के लिए रास्ता सुशासन से भरा होना जरूरी है और इसके लिए समाज के सभी वर्गों को इसमें शामिल करना होगा। स्टॉप संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की एक रिपोर्ट कहती है कि अगर अमेरिका की भांति भारत के श्रम बाजार में कुल महिलाओं की भागीदारी सत्तर फीसद तक पहुंचा दी जाए तो आर्थिक विकास दर को चार फीसद से अधिक बढ़ाया जा सकता है। स्टॉप कौशल विकास को ऊंचाई देने के लिए आधी दुनिया से भरी नारी को भी इस धारा में बड़े पैमाने पर शामिल करना होगा कॉमा ताकि उन्हें हुनरमंद बनाकर न केवल देश में विकास की गंगा बहाई जा सके कॉमा बल्कि आत्मनिर्भर भारत के सपने को भी साकार किया जा सके। Full stop.